Hello my dear students, welcome to my channel alpha knowledge box. इस वीडियो में आज हम class 7 maths के एक Half Yearly Question Paper को डिस्कस करने वाले हैं और ये पेपर kendriya vidyalaya के स्टूडेंट्स के लिए है। अगर अभी तक आपने हिंदी के Half Yearly Paper को और साइंस के हाफ ईयरली पेपर्स को नहीं देखा है तो इन सभी वीडियोस की लिंक आपको इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी या फिर चैनल के playlist KVS half yearly paper से आप इन वीडियोस को देख सकते हैं। चलिए पेपर को शुरू करते हैं। सबसे पहले है सेक्शन ए। यहाँ पर मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन पूछे गए हैं। पहला क्वेश्चन है next three consecutive number in the pattern 11 8 5 2 blank space are. यहाँ पर नंबर का एक सीक्वेंस दिया हुआ है, एक पैटर्न दिया हुआ है। इसके बाद के थ्री नंबर्स कौन से होंगे? अगर पैटर्न को लेफ्ट साइड देखें तो टू में थ्री ऐड है फाइव हुआ, फाइव में थ्री ऐड है एट हुआ, एट में थ्री ऐड है एलेवन हुआ। इसी तरह से अगर राइट साइड चलें तो एलेवन में थ्री माइनस से एट आएगा, एट में थ्री माइनस होगा फाइव आएगा, फाइव में थ्री माइनस होगा टू आएगा। अगर टू में माइनस थ्री करेंगे तो यहाँ पर आ जाएगा माइनस वन, माइनस वन में माइनस थ्री करेंगे तो यहाँ पर आ जाएगा फोर और साइन लगेगा माइनस का। इसी तरह से माइनस फोर में माइनस थ्री करेंगे तो यहाँ पर आ जाएगा सेवन और साइन लगेगा माइनस का। आंसर हो जाएगा माइनस वन, माइनस फोर और माइनस सेवन। सेकेंड क्वेश्चन है identity element of multiplication is. Multiplication का आइडेंटिटी एलिमेंट वो एलिमेंट होता है कि अगर उस नंबर से किसी भी नंबर को मल्टीप्लाई करें तो जिस नंबर को मल्टीप्लाई कर रहे हैं उसकी आइडेंटिटी चेंज ना हो। सपोज मैंने 25 नंबर लिया, इसे 2 से मल्टीप्लाई कर रहे हैं तो इसका आंसर आ जाएगा 50। ये नंबर और ये नंबर अलग-अलग हो गए। इस नंबर के लिए या इस मल्टीप्लिकेशन के लिए 2 आइडेंटिटी एलिमेंट नहीं है। अगर इस नंबर को 1 से मल्टीप्लाई करें तो इसमें कोई चेंजेस नहीं आएगा, आंसर 25 आएगा। इसलिए 1 मल्टीप्लिकेशन के लिए आइडेंटिटी एलिमेंट है। 1 को किसी भी नंबर से मल्टीप्लाई करें या किसी भी नंबर को 1 से मल्टीप्लाई करें, नंबर में कोई भी चेंजेस नहीं आएगा। इस तरह से 1 आइडेंटिटी एलिमेंट है मल्टीप्लिकेशन के लिए। क्वेश्चन नंबर 3 है the value of 235.4 divided by 100। जब किसी नंबर को 10 से 100 से या 1000 से डिवाइड करते हैं तो हम ये देखते हैं कि यहाँ पर ज़ीरो कितनी है। 10 के साथ 1 ज़ीरो है, 100 के साथ 2 ज़ीरो है और 1000 के साथ 3 ज़ीरो है। यहाँ पर जितनी ज़ीरो होती हैं नंबर में डेसिमल पॉइंट को लेफ्ट साइड उतना शिफ्ट कर देते हैं। जैसे यहाँ पर 2 ज़ीरो हैं इसलिए यहाँ पर डेसिमल पॉइंट को इस साइड 2 प्लेस शिफ्ट कर देंगे, 5 और 3 के पहले 2.35 हो जाएगा। आंसर हो जाएगा 2.354।
Question number four, the picture interprets. पहली पिक्चर में, दूसरी में, तीसरी में, सभी में फोर पार्ट्स हैं और एक एक पार्ट शेडेड हैं। इसे इस तरह से लिखेंगे, वन बाई फोर, इसे वन बाई फोर, इसे वन बाई फोर। अगर इन्हें ऐड कर दिया जाए तो one two three, shaded part three हो जाएंगे इस तरह से, और टोटल पार्ट है फोर, इसलिए डिवाइडेड बाई फोर। इस सर्कल की वैल्यू हो जाएगी थ्री अपान फोर। इनका इस तरह से एडिशन हो रहा है, one upon four plus one upon four plus one upon four equal to three upon four. जब इस तरह से एडिशन रिपीट होता है तो उसे बोलते हैं मल्टीप्लिकेशन। तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, three times one upon four repeat हो रहा है, इसलिए आंसर में हो जाएगा थ्री और वन पॉइंट फोर रिपीट हो रहा है, इसलिए यहाँ पर हो जाएगा into one upon four, answer हो जाएगा three into one upon four. Question number five है, the perimeter of a equilateral triangle of the side three point five centimetre is equal to. Equilateral triangle का मतलब है जिसकी तीनों साइड एक बराबर हों और तीनों साइड हैं थ्री पॉइंट फाइव सेंटीमीटर। इस, इसका पेरीमीटर निकालना है और पेरीमीटर का मतलब है तीनों साइड को ऐड कर दिया जाए। अगर आप थ्री पॉइंट फाइव को थ्री से मल्टीप्लाई कर दें या थ्री पॉइंट फाइव को थ्री टाइम्स ऐड कर दें तो आंसर आ जाएगा ten point five. Question number six है, the mode of the given set of numbers. यहाँ पर सेट ऑफ नंबर्स दिए हुए हैं, इसका मोड क्या है? किसी दिए हुए नंबर्स के सेट का मोड वो नंबर होता है जो सबसे ज़्यादा बार रिपीट हुआ हो। यहाँ पर देखिए वन दो बार रिपीट हुआ है, फोर दो बार रिपीट हुआ है और थ्री भी दो बार रिपीट हुआ है, जबकि टू, वन, टू, थ्री और फोर टाइम्स रिपीट हुआ है, इसलिए यहाँ पर सेट ऑफ मोड नंबर है टू। क्वेश्चन नंबर सेवन है, the range of the data. यहाँ पर डाटा दिया हुआ है is twelve, twenty five, eleven, fourteen, thirteen, fourteen, thirteen, fifteen, eighteen, twenty. जब हम किसी डाटा की रेंज निकालते हैं तो वहाँ पर जो हाईएस्ट वैल्यू होती है उसको लोएस्ट वैल्यू से माइनस कर देते हैं, जो आंसर होता है वही उस डाटा का रेंज होता है। यहाँ पर हाईएस्ट वैल्यू है ट्वेंटी फाइव और लोएस्ट वैल्यू है इलेवन, इन दोनों को माइनस करेंगे। Five minus one equal to four और two minus one equal to one, इस तरह से फोर्टीन वैल्यू आ जाएगी। यहाँ पर डाटा की रेंज होगी फोर्टीन। क्वेश्चन नंबर एट है, write the simple equation for the statement the sum of three x and ten is thirteen. Equation बनाने के लिए थ्री टाइम एक्स अर्थात थ्री एक्स को टेन से प्लस कर देंगे, ऐड कर देंगे और इक्वल टू हो जाएगा थर्टीन। इस तरह से सिंपल इक्वेशन हो जाएगी three x plus ten equal to thirteen. Question number nine हो जाएगा, the solution of the equation x plus three equal to zero is. अगर एक्स की जगह माइनस थ्री रख दिया जाए तो यहाँ पर आंसर आ जाएगा जीरो, आंसर हो जाएगा माइनस थ्री।
क्वेश्चन नंबर टेन है, if the complement of an angle is 79 degree then the angle will be of. Complement का अर्थ होता है कि दो एंगल की वैल्यू को ऐड करने पर 90 डिग्री आए। यहाँ पर 79 दिया हुआ है, इसमें आप कितना ऐड करेंगे कि 90 हो जाए। अगर आप 79 डिग्री में 11 डिग्री ऐड करें तो यहाँ पर आंसर आ जाएगा 90 डिग्री, इसलिए यहाँ पर करेक्ट आंसर होगा सी 11 डिग्री। या फिर 90 डिग्री को 79 से माइनस करें तो भी 11 आंसर आ जाएगा। क्वेश्चन नंबर 11 है, if two lines are parallel and a transversal intersect them then each pair of corresponding angles are. अगर इस तरह से कोई दो पैरेलल लाइन है और उन लाइंस को एक लाइन इस तरह से इंटरसेक्ट कर रही है, ये लेफ्ट साइड है और ये राइट साइड है, एक साइड पर बनने वाले एंगल्स को करस्पॉन्डिंग एंगल्स कहते हैं। यहाँ पर ये और ये एक दूसरे के करस्पॉन्डिंग है और ये और ये एक दूसरे के करस्पॉन्डिंग है। ये एंगल और ये एंगल हमेशा एक दूसरे के बराबर होंगे, ये एंगल और ये एंगल हमेशा एक दूसरे के बराबर होंगे, इसलिए यहाँ पर आंसर हो जाएगा इक्वल। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व है, which is the longest side of a right triangle. Right triangle की लॉन्गेस्ट साइड कौन सी होगी? जिस ट्राइंगल का एंगल 90 डिग्री का होता है वो राइट ट्राइंगल होता है। ये राइट ट्राइंगल है, यहाँ पे देखिए ये वाली साइड सबसे बड़ी साइड दिखाई दे रही है, ये हाइपोटेनियस है, इसलिए करेक्ट आंसर हो जाएगा सी हाइपोटेनस। क्वेश्चन नंबर थर्टीन है, two of the angle of a triangle are 83 degree और 55 degree, find the measure of third angle. हम जानते हैं कि किसी ट्राइंगल के तीनों एंगल का सम 180 डिग्री होता है। यहाँ पर एक एंगल 83 डिग्री का है और दूसरा है 55 डिग्री का। अगर इन दोनों को ऐड करके 180 से माइनस कर दें तो आंसर आ जाएगा 83 प्लस 55, 3 प्लस 5 इक्वल टू हो जाएगा 8 और 8 प्लस 5 इक्वल टू हो जाएगा 13, 138। अब इसे 180 से माइनस करिए, 180 माइनस 138, 8 से इसे बारह देंगे, ये होगा 10, 10 माइनस 8 इक्वल टू हो जाएगा 2 और यहाँ पर होगा 7, 7 माइनस 3 इक्वल टू हो जाएगा 42। इस तरह से तीसरे एंगल की वैल्यू हो जाएगी 42 डिग्री। क्वेश्चन नंबर 14 है, 225% इन इक्वल टू, इसकी वैल्यू को रेशियो में निकालना है। इसके लिए 225 को 100 से डिवाइड करिए, इस तरह से नाइन रेशियो फोर आ जाएगा, आंसर हो जाएगा nine ratio four. Question number 15 है, a skirt bought for rupees two fifty and sold at rupees one fifty, find profit और लॉस परसेंट। एक स्कर्ट टू फिफ्टी रुपीज़ में ख़रीदी गई और उसे बेचा गया वन फिफ्टी में, तो यहाँ पर सीधा सा दिखाई दे रहा है कि लॉस हो रहा है, इसको परसेंटेज में बताना है। पहले लॉस निकालेंगे फिर उसे परसेंटेज में कन्वर्ट करेंगे। टू फिफ्टी को वन फिफ्टी से माइनस करेंगे तो आंसर आ जाएगा हंड्रेड। हंड्रेड रुपीज़ का लॉस हो रहा है। अब इस परसेंटेज निकालने के लिए लॉस को न्यूमरेटर में रखेंगे और कॉस्ट को डिनोमिनेटर में रखेंगे, इसको हंड्रेड से मल्टीप्लाई कर देंगे। ये ज़ीरो और ये ज़ीरो कैंसिल हो जाएगा, ट्वेंटी फाइव फोर सा हंड्रेड आ जाएगा। फोर को टेन से मल्टीप्लाई करेंगे तो फोर्टी आ जाएगा। आंसर हो जाएगा forty percent loss. Section B, यहाँ पर क्वेश्चन को आपको पूरा सॉल्व करके दिखाना है। क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन है, out of fifteen thousand voters sixty percent voted, find the percentage of voters who did not vote, how many voters actually did not vote. Fifteen thousand voters में से केवल सिक्सटी परसेंट वोटर्स ने वोट किया है। यहाँ पर ये बताना है कि कितने परसेंट लोगों ने वोट नहीं किया है और वो वोटर्स कितने हैं। सोल्यूशन आप इस प्रकार से लिखेंगे। गिवन है क्वेश्चन में टोटल नंबर ऑफ वोटर्स हैं fifteen thousand, percentage of voters who votes equal to है sixty percent. Now percentage of those who did not vote. अब उन वोटर्स का परसेंटेज बताना है जिन्होंने वोट नहीं किया है। फिफ्टीन थाउजेंड मतलब हंड्रेड परसेंट वोटर्स, इसमें से सिक्सटी परसेंट ने वोट किया है। जब हंड्रेड को सिक्सटी से माइनस करेंगे तो फोर्टी आएगा। Number of people who did not vote equal to हो जाएगा forty percent of fifteen thousand equal to हो जाएगा forty divided by hundred into fifteen thousand. यहाँ पर दो ज़ीरो कैंसिल हो जाएंगी, एक ज़ीरो इसकी और एक ज़ीरो इसकी बचेगी। यहाँ पर दो ज़ीरो लिखिए और फिफ्टीन फोर ज़ा सिक्सटी, आंसर हो जाएगा सिक्स थाउजेंड। क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन में और क्वेश्चन है, I bought a TV for rupees ten thousand and sold it at a profit of twenty percent, how much money did I get for it. मैंने एक टीवी टेन थाउजेंड में ख़रीदी और उसे ट्वेंटी परसेंट प्रॉफिट में बेच दिया, तो मुझे कितने पैसे मिले। सोल्यूशन इस तरह से हो जाएगा। टीवी की कॉस्ट थी टेन थाउजेंड रुपीज़ और टेन थाउजेंड का ट्वेंटी परसेंट प्रॉफिट में उसे बेच दिया। अब इस टेन थाउजेंड का ट्वेंटी परसेंट निकालना है, इसके लिए twenty divided by hundred into ten thousand लिखेंगे। इसकी दो ज़ीरो और इसकी दो ज़ीरो कैंसिल हो जाएंगी। यहाँ पर थ्री ज़ीरो बच रहे हैं, वन टू और थ्री। यहाँ पर थ्री ज़ीरो लिखिए और वन टू ज़ा टू, आंसर हो जाएगा टू थाउजेंड रुपीज़। सेलिंग प्राइस हो जाएगी cost price plus profit. Cost price है टेन थाउजेंड और प्रॉफिट है टू थाउजेंड का। Ten thousand plus two thousand equal to हो जाएगा ट्वेल्व थाउजेंड। यहाँ पर प्रॉफिट हो रहा है टू थाउजेंड का। क्वेश्चन नंबर सेवनटीन है, an air conditioner cools a room by four degree Celsius per minute. एक एयर कंडीशनर रूम को फोर डिग्री सेल्सियस हर मिनट पर ठंडा करता है। If the temperature of the room is forty five degree Celsius before switching on the air conditioner, अगर रूम का टेम्परेचर कंडीशनर को ऑन करने से पहले फोर्टी फाइव डिग्री सेल्सियस था तो एयर कंडीशनर को ऑन करने के सिक्स मिनट के बाद रूम का टेम्परेचर क्या होगा, फाइंड करिए।
सॉल्यूशन इस प्रकार हो जाएगा। If the air conditioner cool the room temperature 4 degree Celsius per minute, then after 6 minutes it will cool the room by 4 degree Celsius per minute into 6 minute equal to 24 degree Celsius. अगर एयर कंडीशनर हर मिनट में 4 डिग्री सेल्सियस रूम को ठंडा कर रहा है तो 6 मिनट में 6 इंटू फोर, सिक्स फोर ज़ा ट्वेंटी फोर डिग्री सेल्सियस ठंडा करेगा। The temperature of the room after switching on the air conditioner for 6 minutes will be हो जाएगा 44 डिग्री सेल्सियस। स्टार्टिंग में 44 डिग्री सेल्सियस रूम का टेम्परेचर था, इसे माइनस करेंगे 24 डिग्री सेल्सियस से, तो आंसर आ जाएगा 21 डिग्री सेल्सियस। क्योंकि एयर कंडीशनर का स्विच ऑन करने के पहले रूम का टेम्परेचर था 45 डिग्री सेल्सियस और 6 मिनट बाद ये हो गया 24 डिग्री सेल्सियस, इसलिए एयर कंडीशनर के स्विच को ऑन करने के बाद 6 मिनट के बाद टेम्परेचर हो जाएगा रूम का 21 डिग्री सेल्सियस। इस वीडियो में क्वेश्चन पेपर को क्वेश्चन नंबर 17 तक ही डिस्कस करेंगे। क्वेश्चन नंबर 18 से लास्ट क्वेश्चन तक पार्ट 2 वीडियो में डिस्कस करेंगे। This is the end of video. Thanks for watching.